जय श्री कृष्ण दोस्तों, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Maa Laxmi Jyotish अध्यात्म में। मैं हूँ आचार्य Sandhya Saxena. आज मैं आपको बताऊंगी कि इस महाशिवरात्रि पे आप अपने समस्त शत्रुओं से कैसे छुटकारा पाएंगे, अपने सारे के सारे शत्रुओं को साइड पे कैसे कर देंगे हमेशा हमेशा के लिए, बिना किसी का नुकसान चाहे, बिना किसी का नुकसान किए महादेव आपकी कैसे करेंगे मदद। तो वही तरीका आज मैं आपको बताने जा रही हूँ कि शत्रुओं का नाश करने के लिए, शत्रुओं को दूर करने के लिए, शत्रुओं को अपना मित्र बनाने के लिए एक छोटा सा प्रयोग आपको बता रही हूँ महाशिवरात्रि पे क्या करना है। देखिए, काले तिल जो होते हैं वो हमारे जीवन में बहुत इंपॉर्टेंस होते हैं। जब हमारे वहाँ कोई आ, क्रिया होती है, जैसे कि आपके वहाँ जब कोई किसी की डेथ हो जाती है या किसी का श्राद्ध करना होता है, किसी का दोष हटाना होता है, पित्त दोष वगैरह, तो उसमें काले तिल की महत्व बढ़ जाता है। काले तिल से ही होता है। इसके अलावा जब आपके ऊपर बीमारी मारी आती है तब भी काले तिल का ही प्रयोग किया जाता है। जब आपके पास शत्रु बढ़ जाते हैं तो भी काले तिल का प्रयोग होता है। काला तिल जो है ये तांत्रिक रूप में काफ़ी प्रयोग किया जाता है। जब आप सरसों का तेल इसमें मिला देते हैं तो ये एकदम से रामबाण एक ब्रह्मास्त्र का काम करता है। तो अगर आपको भी आपके शत्रु ने नाक में दम कर रखा है तो आप क्या करेंगे, वो प्रयोग बता रही हूँ। उसके लिए आपको क्या करना है, आपको सवा लीटर सरसों का तेल और सवा सवा किलो ही काले तिल ले लेने हैं। ईजिली सस्ते मिल जाते हैं, दो सौ रुपये या ढाई सौ रुपये में आपका सामान आ जाएगा। इसको लेके रख लेना है। जिस दिन महाशिवरात्रि आएगी उस दिन आप छोटा सा एक पॉट ले लीजिएगा, जैसे लोटा होता है या कोई भी ग्लास वगैरह ले लीजिएगा स्टील का, उसमें आप सरसों का तेल भर दीजिएगा, डाल दीजिएगा जितना आपको डालना है उसमें से, बॉटल में से, और फिर आप उसमें थोड़ा सा काले तिल मिला दीजिएगा एक मुट्ठी के आसपास। और अब आपको इसको लेके एक मंत्र मैं आपको बताऊंगी, उसके साथ शिवलिंग पे ध्यान लगाना है। कब? महाशिवरात्रि पे। उन सभी व्यक्तियों का ध्यान लगाना है जिन लोगों ने आपका जीना हराम कर रखा है। तो कैसे करेंगे, उससे पहले आप सबसे रिक्वेस्ट है, अगर आप पहली बार Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल पे आए हैं तो मेरे दो चैनल हैं, Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल और ग्रैंड Maa Laxmi Jyotish आध्यात्मिक चैनल। दोनों ही चैनल को लाइक कीजिए, Subscribe कीजिए, बेल आइकन दबा दीजिएगा। अगर आपको कोई परेशानी है, अगर आपको कोई दिक्कत है तो आप मुझे eight one two six four seven six three double nine पे WhatsApp कर सकते हैं। मुझे डेली आठ नौ हज़ार लोग मैसेज करते हैं, जिसमें से मैं मैक्सिमम तीन सौ पढ़ पाती हूँ, ज़्यादा नहीं पढ़ पाती हूँ, ठीक है, क्योंकि आठ हज़ार मैसेज भी बहुत होते हैं। तो फिर भी अगर आपको बहुत ज़्यादा जब तक मुसीबत ना आए तब तक आप मुझे मैसेज नहीं करेंगे, ना कॉल करेंगे, ना एसएमएस करेंगे, ना मैसेज बिल्कुल भी नहीं करेंगे। जब आपको लगेगा कि आपकी परेशानी बहुत ज़्यादा बढ़ गई है और आपसे बर्दाश्त नहीं हो रहा है, तभी आप मुझे मैसेज करेंगे, क्योंकि जब तक बंदा नीडी ना हो मैं उसे किसी चीज़ का रिप्लाई नहीं करती। ये मेरी भी आदत है, क्योंकि मुझे पता है लोगों को शौक चढ़ा है बात बात पे मैसेज करने का, ठीक है। तो आपको जो बता रही हूँ, जब तक आपकी बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम ना बढ़ जाए, अब प्रॉब्लम कैसे बढ़ती है बता देती हूँ। जैसे एक लड़की ने मुझे परसों या नरसों मैसेज छोड़ा होगा, उसको कल रात मैंने पढ़ा। उसने लिखा था, उसने यूट्यूब पे मेरे को व्हाट्सअप मतलब यूट्यूब पे उसने कमेंट बॉक्स में अपना नंबर डाला था, तब उसका मैसेज पढ़ा। उसने लिखा था कि उसका हस्बैंड एक्सपायर हो गया है और उसका कम से कम एक साल का बच्चा है। ससुराल वालों ने उसके बच्चे को ले लिया है और उसको घर से बाहर निकाल दिया है। वो उसको ना तो उसका बच्चा देना चाहते हैं, ना ही प्रॉपर्टी देना चाहते हैं। वो बहुत तंग आ गई है, वो परेशान है, पुलिस वालों को भी खूब पैसा खिला दिया है। अब वो क्या करे, बच्चे से भी गई, पति से भी गई, प्रॉपर्टी से भी गई। उसने मुझे कहा कि उसको प्रॉपर्टी नहीं चाहिए, लेकिन उसको अपना बच्चा चाहिए, हर हाल में बच्चा चाहिए चाहिए, क्योंकि इसके अलावा उसका कोई जीने का सहारा नहीं है। तो मैंने उसी समय उसे कॉल बैक लगाया, चूँकि मैंने मैसेज रात को साढ़े बारह बजे पढ़ाया था, तो मैंने उसे कॉल लगाया, उसने मेरा कॉल नहीं उठाया, तो मैंने उसको एक मैसेज ड्रॉप किया और उसको अपना नंबर दिया और उसको बोला कि सुबह सबसे पहले तुम ये काम करोगी कि मुझे कॉल करोगी। मैंने जो अपना नंबर ड्रॉप किया था उसने उस पर कॉल किया, उसको जो पूजा पाठ बतानी थी, जो तरीका बताना था, वो मैंने बता दिया। मुझे पूरा विश्वास है भगवान की कृपा से अगर उसने उस प्रयोग को पंद्रह बीस दिन भी कर लिया तो हंड्रेड परसेंट उसका काम हो जाएगा। और मैंने उसको बोल दिया था कि फ्री में कोई उपाय नहीं लेते हैं, जैसे मैं आप सबसे भी कहती हूँ फ्री में कभी कोई उपाय नहीं करना मेरा, तो मंदिर में जाके ग्यारह रुपये जरूर चढ़ाना और भगवान शिव को बोल देना कि दीदी को ग्यारह रुपये देने हैं, इसलिए मैं आपके मंदिर में आपकी गुल्लक में डाल रही हूँ। जब मेरा काम हो जाएगा तो मैं शिव जी के मंदिर के लिए जो कर सकती हूँ कर दूंगी। और अभी मेरे नाम से ग्यारह रुपये उसने उस मंदिर में डाल देने हैं, उसको मैंने इंस्ट्रक्शन दिए हैं, तो वो देगी, डालेगी। अब ग्यारह रुपये बहुत बड़ी कीमत तो होती नहीं है, तो मेरा यही काम है तरीका, ठीक है। मैं मंदिर में पैसे डलवाती हूँ और किसी भूखे को खाना खिलवाती हूँ जब बंदे का काम होता है, ठीक। और अगर आपको मुझसे कोई सामान लेना हो तो आप नब्बे सत्ताईस आठ सौ बाईस आठ सौ चालीस nine zero two seven eight double two eight four zero पे व्हाट्सअप कर सकते हैं। देखिए, आप पहले से जानते हैं कि मैं पूजा पाठ ये जो भी जो भी सर्विसेज सब फ्री हैं, सबको उपाय बताती हूँ और सबसे कह देती हूँ कि उपाय करो, लेकिन मेरे नाम से ग्यारह रुपये, इक्कीस रुपये, एक सौ एक रुपये भगवान की गुल्लक में मंदिर में दान कर देना, वो मुझे कहीं ना कहीं से मिल जाएगा। लेकिन हाँ, सामान मुझसे इंटरनेशनल लेवल पे लोग लेते हैं, बहुत लेते हैं। मेरे पास एक से एक सामान मिल जाता है। आप सामान की लिस्ट करके मैसेज कर सकते हैं nine zero two seven eight double two eight four zero पे, तो मैं आपको बता दूंगी। हैंड रीडिंग और कुंडली रीडिंग मेरी चार्जेबल सर्विस है, क्योंकि खाना मैं भी खाती हूँ, खर्चा मेरा भी होता है, तो हवा तो खाते नहीं हम लोग, तो बाकी सब फ्री है, लेकिन हैंड रीडिंग और कुंडली रीडिंग का चार्ज लगता है, वो मैं आपको बता देती हूँ। बाकी आप मुझसे कुछ भी पूछो, मैं सब बताऊंगी। और मेरे वीडियो देखिए, मेरे वीडियो में ही आपको इतने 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 बढ़िया बढ़िया उपाय मिल जाएंगे कि आपको कहीं जाने की जरूरत ही नहीं है। आप वीडियो कीजिए किसी तांत्रिक के पास, किसी बाबा के पास, यहाँ तक कि मेरे पास भी आने की जरूरत नहीं है। आप मेरे चैनल को Subscribe कीजिए, नीचे से ऊपर तक के सारे वीडियोज़ देखिए, जो जो अच्छे लगते हैं, जो जो समझ में आते हैं, उनको नोट डाउन करो और करो। तो आज का जो उपाय था वो था शत्रुओं का नाश करने के लिए कैसे करेंगे, वही बताने आ रही थी। तो आपको आपने तेल ले लिया, आपने तिल ले लिया, अब आप उन्हें उसको मिक्स कर लिया।
आप <clears throat> भगवान शिव के मंदिर में जाएंगे और भगवान शिव के मंदिर में जाकर मानसिक रूप से आप प्रार्थना करेंगे कि हे भगवान श्री गणपति महाराज, मैं आपको साक्षी मान के भगवान शिव के दर्शन के लिए आया हूँ। मेरी गुरु माँ संध्या जी ने मुझे कहा है कि मैं आऊँगा तो मेरी आप जरूर मदद करेंगे। मैं अपने शत्रुओं से बहुत परेशान हूँ, जीना हराम कर रखा है। मेरा नाम अमुक है, मेरे पिता का नाम अमुक है, मैं अमुक स्थान से हूँ, या मेरे पति का नाम अमुक है, मैं अमुक स्थान से हूँ। अमुक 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 व्यक्ति मेरे शत्रु हैं, उनका सबका नाम लेना। और मैं उन सबसे इतना पीड़ित हूँ कि मैं किसी का बुरा नहीं चाहता। मैं नहीं चाहता कि उनके साथ बुरा हो जाए, क्योंकि मैं होता ही कौन हूँ किसी का बुरा करने वाला। मैं बस ये चाहता हूँ कि आप मेरे शत्रुओं को शांत कर दें, वो मुझे दुख और तकलीफ देना बंद कर दें और वो मुझे ऐसे भूल जाएं जैसे वो मुझे कभी जानते ही नहीं थे और मेरे जीवन में कभी भी रोड़ा बन के ना आए। बस इतना ही चाहता हूँ या चाहती हूँ। और अगर आपने केस किया, किसी ने पैसे से मार रखे हैं, तो आप बोल देना कि मेरे जो पैसे फंसे हैं वो मेरे पैसे दे दे या मेरी प्रॉपर्टी दे दे, जो भी है आपका मन में जो भी इच्छा है वो सब बोल देंगे आप। जब आप इतना कर देंगे तो इतना करने के बाद आपने धार देनी है, जो मैंने आपको बताया था, सरसों के तेल के साथ तिल मिला के आपको धार देनी है, ठीक है। और धार देते समय आप नमः शिवाय का तो जाप करेंगे ही, साथ में आप एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे का भी जाप करेंगे। एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे, एम ह्रीं क्लीं चामुंडाय विच्चे का जाप करेंगे। और साथ में आप उसके बाद वहीं पे बैठ के महाकाल स्त्रोत आता है, क्या आता है? महाकाल स्त्रोत आता है, नेट पे आपको इजीली मिल जाएगा, उसको पढ़िए आप, हिंदी में पढ़िए, इंग्लिश में पढ़िए, संस्कृत में पढ़िए, आपकी ये बंगला में पढ़िए, किसी में, क्योंकि हर लैंग्वेज में नेट पे पढ़ा है। महाकाल स्त्रोत पढ़ेंगे। ये काम आपको डेली करना है। कब तक करना है? आपको कम से कम 21 दिन करना है, आपको ये करना पड़ेगा और आपसे प्रार्थना करनी होगी। और आप और काम क्या कर सकते हैं, वहीं पे जाकर, वहीं पे बैठ के ओम नमः शिवाय सर्व शत्रु शीघ्रम अतिशीघ्रम नष्ट नष्टम कुरु कुरु फट स्वाहा मंत्र का भी जाप कर सकते हैं। क्या बोला मैंने? ओम नमः शिवाय मम समस्त शत्रु शीघ्रम अतिशीघ्रम नष्टम कुरु कुरु फट स्वाहा। इस मंत्र का भी ग्यारह बार ग्यारह माला जाप कर सकते हो, लेकिन करोगे किस पे? या तो काले हकी की माला पे करोगे या पंचमुखी रुद्राक्ष पे करोगे। माला सिद्ध होनी चाहिए, साफ होनी चाहिए, तभी करना, ठीक है। तो ये मैंने आपको तरीका बता दिया है, आपके शत्रु का नाश होगा। देखो 21 दिन में आपको फर्क पड़ जाएगा, लेकिन ये चीज़ें ऐसी होती हैं बहुत अच्छी होती है। आप तेल जो है ना, आपने सवा लीटर लिया था, जब आप खत्म होने लगे तो और बढ़ा लेना आगे। बहुत नहीं यूज़ कर सकते तो थोड़ा थोड़ा तेल डाल दो, ठीक है। आप एक लीटर की बोतल को सात दिन भी चला सकते हो। जैसे आपके पास पैसे की कमी है तो एक लीटर बोतल को आप छः सात दिन खींच लो, उसमें तेल मिलाओगे तो बढ़ ही जाएगा ना, सवा किलो तेल भी तो मिलाया है।
इस तरह से आप अगर 46 डेज कर लें, औरतें चार दिन माइनस करेंगे तो वो आगे चार दिन बढ़ा लेंगे। कर लो, डेढ़ महीने, दो महीने कर लो, सच बता रही हूँ, बहुत फर्क पड़ेगा। महाशिवरात्रि से स्टार्ट करके करना, सारे शत्रु का नाश होगा, लेकिन ग्यारह माला वो जरूर कर देना जो मैंने बोला है। अच्छा, इसको वो भी कर सकती हैं लड़कियां जो बोलती हैं ना कि उनका बॉयफ्रेंड भाग गया, शादी कहीं और कर रहा है, गर्लफ्रेंड कहीं और शादी कर रहा है, मम्मी पापा नहीं मान रहे मेरे, उसके, इसके, उसके, किसी के भी, वो लोग भी इस उपाय को कर सकते हैं। <coughs> ठीक है, अगर आपका बॉयफ्रेंड गर्लफ्रेंड की मम्मी पापा नहीं मान रहे हैं, आपकी लाइफ में शत्रु बन गए हैं, तो वो लोग भी इस उपाय को कर सकते हैं। उपाय उपाय उपाय, बहुत सारे उपाय हैं मेरे, करो करो करो। मैं सबसे यही कहती हूँ, भटकने की जरूरत नहीं है, सच्चे मन रखो, भगवान आप सब पे कृपा करें, नारायण आप पे कृपा करें, गणेश जी आप पे कृपा करें, बस आप करते जाओ, काम सबके हो जाएंगे देर सबेर। तो आज के लिए बस इतना ही। भगवान श्री गणपति महाराज मेरे पर, मेरे परिवार पे और मेरे सभी फॉलोअर्स पे हमेशा ऐसे ही अपनी कृपा बनाए रखे। अब तो मेरा गला भी ठीक हो रहा है।